काजल की कोठरी में कैसू हूँ सयानो जाए, एक लीक काजल की लागी ही पे लागी जाए। नमस्कार, मैं कुलदीप सरदार। राजनीति <clears throat> काला परचम, काला अध्याय होती जा रही है और बड़े बड़े मुख्यमंत्री बड़े बड़े नेता भी बिना दाग लगाए राजनीति के दामन से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। ज़्यादा नज़र लोगों की तब होती है और ज़्यादा चर्चा भी तब होती है जब किसी मुख्यमंत्री स्तर के नेता पर आरोप लगते हैं। तो अभी हाल ही में जयललिता का कन्विक्शन वाला मामला हमने देखा। उससे पहले और भी कई पूर्व मुख्यमंत्रियों पर, जयललिता पहली मुख्यमंत्री थी जिन पर, सिटिंग मुख्यमंत्री जिन पर मुख्यमंत्री रहने के दौरान भ्रष्टाचार के मामले में उनको दोषी पाया गया। इससे पहले कई पूर्व मुख्यमंत्रियों पर भी इस तरह के आरोप लगते रहे और आज ही खबर आई है कि Goa के दो पूर्व मुख्यमंत्रियों की कुछ सम, की संपत्ति का एक हिस्सा ईडी ने जब्त करने का आदेश दिया है। तो दो पूर्व मुख्यमंत्री कौन से हैं और ये मामला क्या है, ये कितना पुराना मामला था, अचानक से सामने नहीं आया है, पहले भी इस बारे में बात होती रही है, और इसके राजनीतिक निहितार्थ क्या हैं, इतिहास इस बारे में क्या कहता है, इस पर ऋषभ से बात करेंगे। जो तस्वीर आप सामने देख रहे हैं वो उनमें से एक मुख्यमंत्री की है जिनका नाम दिगंबर कामत है, वो कांग्रेस के हैं और ये दूसरे पूर्व मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है चर्चिल।
चर, चर्चिल।
तो ये दो पूर्व मुख्यमंत्री हैं। चर्चिल अभी एनसीपी में है, एनसीपी में है, सिटिंग है, और ये भी विधायक हैं जिस सीट से।
हम्म एनसीपी में। विधायक हैं अभी।
वो पूरा मामला क्या है एक बार ये बता दीजिए, इन दोनों की बुनियादी प्रोफाइल भी, ताकि हमारे दर्शकों को इस पूरे मामले का बुनियादी स्वरूप पता लग जाए।
हाँ कुलदीप, ये आ, ये दोनों लोग जिस वक्त फंसे थे उस वक्त आ, उसके ठीक पहले दिगंबर कामत मुख्यमंत्री थे और चर्चिल पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हुआ करते थे। और ये मामला हुआ था सैनिटेशन को लेकर कि सैनिटेशन और वाटर वाटर बॉडीज के, वाटर बॉडीज तो नहीं कहेंगे, लाइंस को लेकर के, पानी बिछा, पानी की लाइंस, पाइप बिछाना, सीवेज में सीवर बिछाने को लेकर। उसमें हुआ यह था कि एक अमेरिका की कंपनी थी लुइस बर्जर, वो कंसल्टेंसी फर्म है, तो वो चीज़ें डिसाइड करती है कैसे करना है क्या करना है, बताती है। और वो जीका जो कंपनी है, जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी या कुछ नाम है उसका, जो कि बुलेट ट्रेन में भी शामिल है, बुलेट मेट्रो प्रोजेक्ट्स में भी वो रहती है, तो उनके साथ मिलके इन्होंने फाइनलाइज किया था ये एक प्रोजेक्ट। और Goa Goa से, Goa सरकार से उन्होंने बातें की थी और प्रोजेक्ट तय किया था कि ऐसे ऐसे करेंगे, सब कुछ ठीक था। लेकिन अमेरिका में उन्नीस से ही इन चीज़ों पे नज़र बनी हुई थी, मतलब इस प्रोजेक्ट पर नहीं बल्कि इस कंपनी पर। और ये अकेली ऐसी कंपनी नहीं थी, अमेरिका के लोग काफ़ी सजग रहते हैं ये लेकर कि उनकी कंपनियां बाहर के देशों में क्या कर रही हैं, क्योंकि उनको अपनी politics, इकोनॉमी सब कुछ एक साथ चलाना होता है, तो कहीं पे अपनी छवि धूमिल नहीं होने देना चाहते।
गलती हो जाए लेकिन इतना स्ट्रांगली आप रखें कि गलती गलती न रहे, आप कह सकें कि हम आपके विकास के लिए कर रहे हैं, छवि धूमिल नहीं होनी चाहिए।
ठीक है।
तो इन दैट केस मतलब इसमें ये हुआ कि लुइस बर्जर जो कंपनी 2009 में अमेरिका में इस पर जाँच बैठी और ऐसा पाया गया कि ये कंपनी Goa के कुछ मंत्रियों को इन लोगों ने पैसे दिए हैं, लगभग साढ़े छः करोड़ रुपए। ये हाँ पैसे दिए गए हैं, ये आरोप लगा पास कराने के लिए प्रोजेक्ट।
कंपनी की तरफ़ से Goa के कुछ मंत्रियों को पैसे दिए गए, ऐसा आरोप है।
तो वहाँ से ये मामला शुरू हुआ तो फिर इंडिया में भी जाँच बैठी prevention of corrupt practices act 1988 के तहत, क्योंकि मामला था पब्लिक सर्वेंट्स का। पब्लिक सर्वेंट्स मतलब कि सरकार के लोग थे, मंत्री थे, तो यहाँ पे भी हुआ। उस समय चर्चिल ने कहा था कि मैं बहुत खुश हूँ कि ये मामला शुरू हुआ है, मैं निर्दोष साबित होऊँगा, लेकिन दुर्भाग्य कहें या सौभाग्य कहें जो भी है, छः साल बाद पता चल रहा है कि इन पर ही आरोप सच साबित हाँ तय हो गए हैं। और इसमें सबसे मज़ेदार बात है कि अमेरिका के जो नियम हैं वो बड़े ही मतलब अजीब से हैं, मतलब बहुत ही बिजनेस माइंडेड हैं। फॉरेन करप्ट प्रैक्टिसेस एक्ट नाम है उसका, 1977 में बना था।
नहीं, अभी पहले ये बता दें कि अभी ईडी ने क्या आदेश दिया है और कोर्ट में इस मामले की क्या, अभी कोर्ट से कोई फैसला नहीं आया है, सिर्फ़ ईडी ने अपने स्तर से इन दोनों पूर्व मुख्यमंत्रियों की संपत्ति का एक हिस्सा जब्त करने को, दो दो करोड़ रुपए, दोनों की दो दो करोड़ रुपए की कीमत का हिस्सा जब्त करने को क्या, ये नौबत क्यों आई, कैसे आई और मामले में क्या है, कोर्ट में भी क्या स्टेटस है, ये है अपने पास जाने।
हाँ। दो करोड़ रुपए आ, कोर्ट का अभी तो कोर्ट के कोर्ट में केस किस स्तर पर है ये जानकारी पब्लिक में नहीं है, मतलब एग्जैक्ट कि अभी क्या चल रहा है या क्या दलीलें, हाँ कि क्या दलीलें पेश की गई हैं, ये जानकारी नहीं है।
अभी इस बीच खबरों में नहीं आई तो हमारे पास नहीं है।
लेकिन अगर आ, उसकी बात करें, कंपनी की बात करें, तो कंपनी के फंसने से पहले सीधा अगर उसकी बात करें अमेरिका के कानून की, तो वहाँ पे ये है कि आप अगर आप किसी दूसरे देश में काम करते हैं और वहाँ पे कोई ऑफिसर है क्लेरिकल काम के लिए वो डिसीजन नहीं ले पा रहा है या आनाकानी कर रहा है, तो आप उसको पैसे दे सकते हैं। ये गलत प्रैक्टिस में नहीं आता है अगर इनडिसीजन की कंडीशन है, अनिर्णय की। लेकिन आप किसी और चीज़ के लिए कि मतलब सिर्फ काम कराने के लिए आपने पैसे दे दिए और ये कर दिए, वो करप्ट प्रैक्टिसेस में आता है। और अगर आपने जैसा पहले कहा कि इनसे पहले भी इंडिया में बहुत सारे मुख्यमंत्री हुए हैं, तो ऐसे बहुत सारे हुए हैं।
हाँ, वो मुख्यमंत्री कौन कौन से हैं?
एक तो शरद पवार पर भी आरोप लगे हैं जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। जयललिता का जिक्र आपने किया ही था। इनके साथ ही उसी राज्य के तमिलनाडु के करुणानिधि रहे हैं, उन पर भी आरोप लगे हैं।
मधु कोड़ा के बारे में हमने
हाँ, कर्नाटक के बी एस येदियुरप्पा और ओम प्रकाश चौटाला पे आरोप लगे।
येदियुरप्पा का, हाँ, चौटाला पे
इनके अलावा जी, इनके अलावा मधु कोड़ा झारखंड के जो थे मुख्यमंत्री, लालू प्रसाद यादव, मुलायम सिंह यादव, शीला दीक्षित पर आरोप हैं, वीरभद्र सिंह जो हिमालय हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे उन पर भी आरोप हैं, प्रेम कुमार धूमल पे भी थे, एक अरुणाचल प्रदेश के पेमा खांडू थे उन पर भी आरोप थे। और आरोपों की बात करते जाएँ तो शंकर सिंह वाघेला पर भी आरोप थे, जो गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे। महाराष्ट्र के कई मुख्यमंत्रियों के ऊपर आरोप लगे हैं, चमन हो या एक दो और लोग हों। तो इससे पहले सबसे जो मज़ेदार चीज़ है, मतलब केस तो अपनी अलग जगह पर है कि ये कहाँ जाएगा, कौन छूटेगा, कौन पकड़ाएगा, बड़ा ही लंबा ये प्रोसेस रहता है। और आप घड़ी घड़ी अगर फॉलो करें तो शायद पता चलेगा कि क्या हुआ। कभी सबूत मिलते हैं, कभी नहीं मिलते हैं। लेकिन अमेरिका में इसकी शुरुआत हुई थी सत्तर के दशक में। बहुत बड़ा एक कांड हुआ था, वाटर गेट स्कैंडल जिसको बोलते हैं, जिसके नाम पर ही हमारे यहाँ भी स्कैंडल्स के नाम दिए जाने लगे, कोलगेट और वो चीज़ें गेट लगा के। तो ये थे रिचर्ड निक्सन थे, वहाँ के प्रेसिडेंट थे उस समय, और अमेरिका वियतनाम की लड़ाई लड़ रहा था। अमेरिका में भी काफ़ी दिक्कतें थी, अमेरिका की जनता वियतनाम की लड़ाई के खिलाफ थी, बहुत लोग सपोर्ट भी कर रहे थे। तो ऐसे समय में रिचर्ड निक्सन का दोबारा प्रेसिडेंट पद के लिए खड़ा होना और जीतना मुश्किल बात थी। ये इतने पैरानॉइड हो गए थे कि इन्होंने इन पर आरोप लगा कि ये विरोधियों पर नज़र रख रहे हैं। तो इसका खुलासा बड़े ही अद्भुत तरीके से हुआ। वह यह था कि दो लोग जो वाटर गेट बिल्डिंग थी वॉशिंगटन डीसी में, तो वहाँ पे रात को एक बार गए और वहाँ पे उन्होंने ताला तोड़ के कुछ अंदर गए, कुछ कुछ किया, तो गार्ड को मतलब कुछ समझ में नहीं आया, ये लोग चले गए। मतलब हुआ ये था कि ये लोगों के फ़ोन टैप करने गए थे, तो वायर वगैरह लगाने गए थे, लेकिन उस दिन ये काम उनका हो नहीं पाया था पूरा। तो हिम्मत की बात ये थी कि दोबारा आए एक दिन और अगले दिन, उस दिन गार्ड ने पुलिस को बुला लिया और पुलिस ने दोनों को पकड़ लिया। उसके बाद दो यंग पत्रकार थे वाशिंगटन डीसी के, वाशिंगटन डीसी बोलो, वाशिंगटन पोस्ट के, उन लोगों ने इस मामले की जांच पड़ताल शुरू की और उनको इसमें एक मिल गया, उनको सूत्र मिल गया जिसको वो डीप थ्रोट कहा करते थे। उनके नाम का खुलासा 2006 में हुआ था। 2006 में ही वो मरे थे। उन्होंने स्वीकार कर लिया था। एफबीआई के पूर्व एडिशनल डायरेक्टर थे कि मैं ही डीप डीप थ्रोट था। हालांकि इसकी आ, मतलब पुख्ता जानकारी अब उन्होंने क्लेम किया था तो लोगों ने मान लिया कि हाँ शायद यही होंगे। तो उस वक्त ये जब मामला खुला तो प्रेसिडेंट को रिजाइन करना पड़ा। इसमें हुआ यह था कि अपने विरोधियों की या अपने साथ वालों की भी फ़ोन टैपिंग करवा रहे थे, उनकी बातें सुन रहे थे, अपना माहौल तय कर रहे थे। और इस इस पर एक फिल्म भी बनी थी, ऑल द प्रेसिडेंट्स मेन, और उन्हीं दोनों पत्रकारों ने पहले एक नॉवेल लिखा था, उस नॉवेल पे ये फिल्म बनी थी।
तो ये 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 फ़िल्म बनी थी और उसी के बाद से वहाँ पे फॉरेन करप्ट प्रैक्टिसेस एक्ट में नई चीज़ें जोड़ी गई और उसको और पुख्ता बनाया गया।
आ,
ये तो उनके अंदर, देश के अंदर की बात थी, लेकिन बाकी जगहों पे अमेरिका कैसा काम करता है इसको लेके उन्होंने ये कानून बनाया था। इंडिया में भी ये कानून है, prevention of corrupt practices act, लेकिन उसमें काफ़ी लूप होल्स भी हैं और काफ़ी कमियां भी हैं। और
अच्छा, अगर इसमें मान लीजिए एक आकलन की बात करें, चुनाव से पहले अगर ये काम ईडी की तरफ से ये संपत्ति जब्त कर, क्या है कि आरोपों के दायरे में तो नेताओं की एक बड़ी फौज है, लेकिन आरोपों को हम अपने एजम्पशन से कभी-कभी अपने अपने मन में अपने अपने परसेप्शन से किसी को भ्रष्ट और किसी को ईमानदार मान लेते हैं। तो बहुत सारे नेता हैं जिनके, जिन पर आरोप साबित नहीं हुए हैं, लेकिन लोगों ने मान लिया है कि वो भ्रष्ट हैं। बहुत सारे नेता हैं जिन पर आरोप लगते भी हैं तो आदमी कहता है कि ये झूठे आरोप हैं। अपने अपना परसेप्शन है सबका। उस Goa में हाल ही में चुनाव हुए हैं, तो ये अगर चुनाव से पहले ईडी इस तरीके का ये आदेश देता संपत्ति जब्त करने का दो-दो करोड़ रुपए का, तो क्या <clears throat> चुनावों पर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत कुछ नतीजे भी जो आए उससे फर्क आते?
कुलदीप, इस पे ये ये था कि आ, दोनों लोग कांग्रेस से जुड़े हुए हैं और जब ये कांड हुए थे तो उस समय भी कांग्रेस की सरकार, हाँ कांग्रेस की सरकार थी, हाँ
बाद में ये एनसीपी, हाँ, कांड के समय कांग्रेस में थे, मेरे ख्याल से चौदह या हाँ वो कांग्रेस सरकार का मोटा मोटी ये स्कैम है।
स्कैम है। और
दूसरे नेता बाद में जो चर्चिल हैं वो एनसीपी में आ गए, ये भी बता देना जरूर।
हाँ हाँ तो कांग्रेस का क्या है कि 2014 में भी भाजपा उसी दम पर आई थी कि कांग्रेस के राज में बहुत भ्रष्टाचार हुआ था। तो आप ऐसा मान सकते हैं कि अब लोग कहेंगे कि कोई नई बात नहीं है, तो हम पहले से ही जानते थे। हम।